हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ कुछ टिप्स के साथ imarti की रेसिपी। अगर आप पहली बार भी इन इमरतियों को बनाएँगे तब भी आप इजीली इन इमरतियों को बना सकते हैं। बस आप वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें। ये हमने एक कप धोआ Urad Dal ली है जिसे हमने ओवरनाइट सोक करके रखा था। अब इस दाल को हम ग्राइंड करेंगे। ध्यान रहे फ्रेंड्स, इसका हमें स्मूथ पेस्ट बनाकर तैयार करना है। अब इस दाल में हम थोड़ा सा पानी डाल देते हैं और थोड़ा पानी डालकर हम इस दाल को ग्राइंड कर लेते हैं। तो दाल हमारी ग्राइंड हो चुकी है, तो ये आप देख सकते हैं हमारा पेस्ट एकदम स्मूथ बनकर तैयार हुआ है। तो बिल्कुल इसी तरह से हमें कंसिस्टेंसी चाहिए दाल की। तो ये आप देख सकते हैं दाल बिल्कुल हमारी महीन पीस कर आई है। अब निकाल लेते हैं हम इस बॉल में। तो बिल्कुल इसी तरह से हमें अपनी सारी दाल को पीस कर तैयार कर लेना है। तो अब इसे हम 10 से 15 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे। 10 से 15 मिनट बाद हम इस दाल को फेंटेंगे। तो ये 10 से 15 मिनट बाद हम चेक करते हैं दाल हमारी अच्छी फूल का तैयार हो चुकी है। तो ये आप देख सकते हैं। तो अब इस दाल को हम फेंटने के लिए लेंगे एक बड़ा सा बर्तन और इस बर्तन में हम दाल को अच्छे से फेंटेंगे। ध्यान रहे फ्रेंड्स, इसे हमें तब तक फेंटना है जब तक हमारे हाथों में दर्द ना होने लगे। तो कुछ इस तरीके से हमें दाल को फेंटना है। उससे पहले हम चाशनी बनाने के लिए कढ़ाई को रख देते हैं गैस पर। तो ये हमने इस गिलास से चाशनी का मेजरमेंट लिया है। तो ये दो गिलास हमने चाशनी को ऐड कर दिया है। इसमें एक गिलास हम पानी ऐड कर देंगे। तो अब इसे हम चाशनी को बनने देते हैं। तब तक हम दाल को फेंट कर तैयार कर लेते हैं। उससे पहले हम दाल में डालेंगे फूड कलर। तो फूड कलर को हमें ज़्यादा नहीं डालना है, एक पिंच के बराबर हमें फूड कलर को डालना है। और दाल को भी हमें ज़्यादा नहीं फेंटना है। अगर हम दाल को ज़्यादा फेंट देंगे तो imarti हमारी अच्छी नहीं बनेगी। फ्रेंड्स, हमें दाल को कुछ इस तरीके से फेंटना है कि दाल को हम हाथ से स्पीड से फेंटेंगे तो हमारे हाथों में दर्द होने लगेगा। यानी कि सिर्फ 3 से 4 मिनट ही दाल को फेंटना है। तो इधर हमारी चाशनी में उबाल आ चुका है। तो अब इस चाशनी में हम गंदगी हटाने के लिए इसमें ऐड करेंगे 2 बड़े चम्मच दूध। दूध से चाशनी में ये देखिए आप फ्रेंड्स, गंदगी अच्छे से साफ हो जाती है। और गंदगी हटाने के बाद इसमें हम ऐड कर देंगे फूड कलर। ये ऑप्शनल है, अगर आप पसंद नहीं करते हैं तो नहीं डालें, पर ये फूड कलर मुझे चाशनी में बहुत ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैंने फूड कलर ऐड कर दिया है। तो इसे हम बनने देते हैं और इसे हम पकाएंगे। इसे हम तब तक पकाएंगे जब तक कि चाशनी की कंसिस्टेंसी गाढ़ी नहीं हो जाती, कुछ इस तरीके से। ये हम हाथ से भी चेक करके दे सकते हैं, उंगलियां हमारी चिपकने लगेंगी। जैसे ही हमारी उंगलियां चिपकने लगे तो आप समझ जाइए चाशनी हमारी रेडी हो चुकी है। तो इधर हमने ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया है imarti बनाने के लिए। imarti बनाने के लिए फ्राई पैन फैला हुआ होना चाहिए। और ये हमने वाइट पॉलीथीन ली है जिसकी हमने कॉर्न बनाकर तैयार कर ली है। आप चाहें तो दूध की जो थैली होती है या फिर कपड़े से भी imarti को बनाया जा सकता है। तो ये हमने कॉर्न में दाल को फिल कर लिया है और इसकी 2 राउंड लेंगे हम। 2 राउंड के ऊपर हम एक पतली पतली राउंड लेयर्स बनाते जाएंगे कुछ इस तरीके से। तो ये आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, पहले हम 2 राउंड लेंगे, 2 राउंड के ऊपर ही हम पतली पतली लेयर्स बनाते जाएंगे। कॉर्न में होल्स आप अपनी पसंद के मोटे या पतले कर सकते हैं। और इस टाइम पर गैस का फ्लेम आपको लो रखना है, लो और हाई फ्लेम पर इन इमरतियों को सेक कर तैयार करना है। यानी कि लो फ्लेम पर हम इमरतियों को इस तरीके से बनाते हैं और हाई फ्लेम पर इन इमरतियों को सेक कर तैयार करते हैं। फ्रेंड्स, 3 से 4 बार ट्राई करने के बाद मुझ पर कुछ इस तरीके से ये imarti बनाना आया है। अगर आपको ये मेरी imarti की रेसिपी पसंद आए तो इसे आप लाइक भी कर सकते हैं, डिसलाइक भी कर सकते हैं अगर नहीं पसंद आए तो। तो 1 मिनट बाद हम इन इमरतियों को पलट देते हैं। तो बिल्कुल इसी तरह से हमें अलट पलट करके दो बार इन इमरतियों को सेक लेना है और गैस का फ्लेम हम हाई रखेंगे। हाई फ्लेम पर ही इन्हें हम क्रिस्पी होने तक सेक कर तैयार करेंगे। जैसे ही हमारी इमरती सिक कर तैयार हो जाएँगी, वैसे ही हम इन्हें चाशनी में डिप कर देंगे। फ्रेंड्स, चाशनी का भी आपको खास ध्यान रखना है। अगर आपकी चाशनी पतली होगी, यानी कि वो परफेक्ट नहीं बनी होगी, तो आपकी जो इमरती है वो क्रिस्पी नहीं बनेगी, वो सॉफ्ट हो जाएँगी। तो हमें चाशनी का भी खास ध्यान रखना है। तो बिल्कुल इसी तरह से हमें अपनी सारी इमरती बनाकर तैयार कर लेनी है। हम इजीली इन इमरतियों को बना सकते हैं अगर हम कुछ बातों का ध्यान रखें। जब भी हम दाल को फेंटें उसे सिर्फ तीन से चार मिनट ही फेंटें। अगर हमने दाल को ज़्यादा फेंट दिया तो उससे इमरती क्रिस्पी नहीं बनेगी, सॉफ्ट हो जाएंगी। और इमरतियों को बनाने के लिए फैला हुआ पैन लें और उसमें ऑयल को ज़्यादा नहीं डालें और इमरतियों को बनाना शुरू करें तो गैस का फ्लेम लो करें और लो फ्लेम पर ही इमरतियों को बनाएं। अगर आपने हाई फ्लेम पर इमरतियों को बना दिया तो आप हाई फ्लेम पर इमरतियों को बना नहीं पाएंगे। और अब आती है चाशनी, तो चाशनी का भी आपको खास ध्यान रखना है। अगर आपने परफेक्ट तरीके से चाशनी को बनाया तो आपकी इमरतियाँ क्रिस्पी एंड क्रंची बनेंगी। तो आप इन इमरतियों को एंजॉय कीजिए और मुझे दीजिए इजाज़त। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। Bye bye.